Hello everyone, this is Rittu, उमीद करती हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और आप सभी लोगोंने RPF Constable और SI का फॉर्म पे फिल कर दिया होगा लेकिन कुछ एस्परेंट ऐसे हैं जिन्होंने 14 तारीक तक 14 मई तक अपना फॉर्म तो फिल कर दिया था RPF Constable और SI का लेकिन वो लोग अपनी फीज सब्मिट नहीं करवा पाये थे तो उनकी लिए RPF ने स्पेशली एक नोटेस जारी किया अदलब कि सुलेरा मौका उन बच्चों को मिला है जो कि जाने अन जाने या फिर किसी और रिजन से अपने फॉर्म की फीज सब्मिट नहीं कर पाये थे तो 18 मई से लेकि 20 मई तक आप लोग उसकी फॉर्म की फीज सब्मिट कर सकते हैं दो दिन आप लोग के लिए काफी होते हैं इसलिए डरने की आप लोग को बिल्कुल विज़रत नहीं है जिन लोगों की फीज सब्मिट नहीं हो पाई थी तो इस वीडियो में मैं आप लोग को RPF से रिलेटेट सारी बाते बताऊंगी ताकि आप लोग के RPF से रिलेटेट जितने भी आप डाउट्स हैं तो वो सारे इस वीडियो के बाद आप लोग की क्लियर होने वाले हैं इसलिए आप लोग को वीडियो को एंड तक जरूर दे इसमें मैस रीजिंग सारे सब्जेक्ट आप लोगो को मॉड्यूल के अंदर मिल जाएंगे इन शोर्ट नॉट्स के आप लोगो को कहीं सारे फाइद हैं जिसे कि आप लोगो को खुद से हैंड नॉट्स रबनाने की ज़रूत नहीं पड़ेगी ति काफी सारा टाइम आप लोगो कर बच्च आएगा साथ में आप लोग इसके अएगजाम जब तक आएगा अप लोगो के पैसे भिर ना क्याँ वेदिग आप सभी लोग जानते हैं कि ऑर आप लोगो की चुद करेक्शन के डेए तो आप लोग की 15 माई से लिए कि 24 माई तो उसको तो आप लोग इसमें करвар सकते हैं इसको आप लोग को correct करवाना है आप सभी लोग जानते हैं कि आप लोग की जो correction fees है वो वन टेम आप लोग की 250 मतलब की 200 रुपे रखी गई अब देखिए आप लोग को जो ने जो फॉर्म फिल करवाया है तो वो पूरा completely तो आप लोग का correct नहीं होगा लेकिन इसमें भी इमेल आइडी में आप लोग कोई correction नहीं होगा फोन नमबर में आप लोग कोई भी change नहीं होगा कि आप लोग चाहें कि मैं अपना इमेल आइडी य फोन नमबर गलत बढ़ दिया था तो उसको मैं change करवा लो तो वो आप लोग को बिल्कुल भी ठीक नहीं होगा साथ में आ अपना correction करवा सकते हैं, आपना sign थानी करवा सकते हैं photo में और इच्छन करवा सकते हैं अपने educational details तो AJ week जोनी करना Stevens गियर निंदा करूण्न थेन किन था टॉट बर यह जोनी किन ए।액ी थे नीमन करना या इसे में तो तो इसे में बड़ी हैं कर वा सकते हैं और सबसे बड़ा चेंज आप लोग का 岩्सों अबारे सकते हैं मेरे पास वा क् Ahora की कोमेंट आ रहे थे कि मेडम मेरे पास स्टेट का kung का सटेट है अबी सेटर कले का नहीं बनाए ब्रुस और रीजन से साइबर कैफे वाले ने बनवा कर नहीं दिया है तो देखिए उन लोग को यह वापस मौका मिल चुका है आप लोग का सबसे बड़ा जो इशू आ रहा था तो कास सर्टिपिकेट को लेकर ही आ रहा था क्योंकि हचारों अस्परेंट ऐसे हैं जिनोंने अपना कास सर्टिपिकेट स्टेट का बढ़ दिया है क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं कि आप लोग की यह वैकेंसी है तो यह आप लोग की सेंटर की वैकेंसी है तो इसमें आप लोग का जो कास सर्टिपिकेट लगेगा खासकर आप लोग का जो सबसे साधी अधिक्त आती है तो वो EWS और आप लोग की OVC में आती है क्योंकि जो EWS का्स Certificate है तो वो आप लोग का financial year CTE के लिए लिए तो OVC का आप लोग का तीन साल का valid होता है सेंटर वाले में आप लोग का जो जिस दिन से आप लोग बनवाते हैं तो उससे आप लोग का तीन साल तक वो आप लोग का वैलिड होता है मतिल कि एक सेट पर कितने लोग का कॉपरिशन रहने वाला है और कितने लोगों ने फॉर्म एप्लाइ किया है तो देखिए इसको जानने से पहले मैं आप लोग को इसकी प्रिवियस यर डेटा पर एक बार जबूर बता देती हूं क्योंकि आप लोग सभी जानते ही कि इसकी जो प्रिवियस बढ़ती थी तो उसमें आप लोग के A, B, C, D, E, F group wise आप लोग की वेकेंसी आती थी लेकिन इस बार आप लोग का ऐसा नहीं हुआ है और आप लोग की वेकेंसी आई है तो इसको समझने के लिए पहले आप लोग को 2018 वाला जो प्रिवियस डेटा था तो प अपलाए हुए थे तो आप लोग के 69 लाख फॉर्म अपलाए हुए थे कॉंस्टेबल पद के लिए मतलब की एक सीपर जो कॉंपरिशन था 2018 वाली वर्ती में तो आप लोग का 684 लोग के बीच में आप लोग का कॉंपरिशन था अब बात कर लेते हैं आर्प एसाई की जो क आप लोगरम की 2018 वाई तो ऊसमें तोल जो आप लोग की वेगेंसिय आई थी तो आप लोगर कीई नहीं आई है ओल इंडिया लेवल पर आप लोगर की वेकैंसीन निकलिये जिसमें आप लोग के ऑंसीपर औरन DC की अच्छेए थीच में आप सभी लोग जानते हैं कि इस वा मैंने आप लोग लगा दिया ताकि एक्जेक्ट डेटा हमें पता लग सके लेकिन मुझे लगता है कि 20 तारीक से पहले पहले जवाब नहीं आएगा क्योंकि लोगों ने जो फीज डेट है तो वह भी एक्स्टेंड कर दी मतलब कि 20 तारीक तक आप लोग इसके जो फीज है तो इस बार बता रहे हैं कि RPF Constable और SIA के लिए 24 में इस बार इतने form फिल हुए हैं लेकिन यह सब कुछ केवल आइडिया है क्योंकि इससे पहले जो बढ़ते थी तो उसमें जो registration नमबर होते थे तो उसको easily code करके जो आप लोग का डेटा था तो वो बता दिया जाया करता था ल आप लोग को दो रजिट्रेशन नमबर दिखाऊंगी जो कि आप लोग का डेट फर्सका है जब आप लोग के फ़र्म के बना शुरू हो एते मतलब की 15 अपरेल का और एक लास्ट रजिट्रेशन नमबर दिखाऊंगी जो कि आप लोग का 14 माई का था जब आप लोग का था 3 5 9 6 तो यह आप लोगों का registration number है इसमें आप लोगों को जो data दिखाई दे रहा है आप लोगों को तो यह आप लोगों का RPF से start होता है ठीक है उसके बाद लास में आप लोगों का C लिखा आता है C मतलब होता है और जहां पर S लिखा आता है जिन लोगों का SI के लिए form फिल किया है तो वह C की जगे आप लोगों का S मतलब की सब इंस्पेक्टर लिखा हुआ आता है इन चीजों पर अभी आप लोगों को बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना है लेकिन हाप लोगों का जो इस बार form apply हुए है तो वो आप लोगों की उमीद से कम हुए है लेकिन आप लोगों का पिछली बार के according बहुत ज़्यादा हाई रहने वाला है क्योंकि आप लोगों की सब स्ब्स्यादा form apply हुए है तो इन पांच राज्यों जो की UP, Bihar, Rajasthan, MP और आप लोगों की हर्याड़ा इन पांच राज्यों से आप लोगों की सब स्ब्सदा inform apply हुए है सबसे से पर लोग को कॉम्पीट करना पड़ेगा इसमें तो वेकंसी आई है तो आप लोग की गूप वाइस तो आई नहीं है आप लोग की ओल इंडिया लेवल पर आप लोग को कॉंपीट करना पड़े गाए इस वज़े से जो अधर स्टेट है तो उनोंने तो अपरिशन में ज्यादा भाग लिया ही नहीं क्योंकि वो सभी जानते हैं क इन पांच राज्यों में गौवर्मेंट जॉप को टकर देना एक काफी बड़ा मुश्किल टास्क हो जाता है इस बार आर्पीफ कॉंस्टेव और एसाइ की मैक्सिमम सीट पर इन पांच स्टेट का ही कबजा रहने वाला है यही आप लोगों जातर देखने को मिलेंगे वा कि आप लोगों की सामनी चीजे क्लियर हो पाए एक अथेंटिक डेटा के साथ वागी इसके रिगार्डिन अगर आप लोगों को जो भी डाउट रह गया तो आप लोग मुझे कॉमेंट करके बता सकते हैं मेडिकल इसूस इनको होते है तो भी मुझे इंस्टाग्राम पर प प्रिजिकल या फिस्टेडी में जिनको प्रॉबलम में तो सारी में सबकी रिप्लाय हो आपे करने की कोशिश कर दो